सर्दियों का मौसम आते ही खांसी, जुकाम और अन्य समस्याओं को अपने साथ लेकर आता है। इन दिनों स्किन भी रूखी पड़ जाती है, हाथों और एड़ियों के फटने की समस्या बढ़ जाती है। इसका सबसे बड़ा कारण है इस मौसम में डिहाइड्रेशन का होना, जिसकी वजह से स्किन तेजी से अपनी नमी खोने के साथ साथ फटने लगती है। कुछ ऐसा ही हमारी एड़ियों के साथ होता है, जिसके उपचार के लिए वट वृक्ष का दूध रामबाण औषधि से कम नहीं है। इसका इस्तेमाल महज छह से सात दिनों में फटी हुई एड़ियों की दरारों में लगाने से फटी हुई एड़ियां मुलायम हो जाती हैं।
बरगद एक तो पूजनीय वृक्ष भी है हमारे लिए, जो हिंदू धर्म है। दूसरा, इसमें बहुत सारे औषधीय गुण होते हैं। बरगद का जो बटांकुर कहलाता है, जो सामने वाला एक नया अंकुर उगता है उसको बटांकुर कहते हैं, और इसका उपयोग पुंसवन संस्कार में किया जाता है। और पुंसवन पुंसवन संस्कार जो होता है, अच्छे संस्कार बच्चों में कैसे, जो गर्भवती माता होती है तो गर्भ से ही पुंसवन संस्कार किया जाता है दूसरे महीने में, तो अच्छे संस्कार डालने के लिए इसका मेडिसिन के रूप में उपयोग किया जाता है। दूसरा, ये जो होता है, जो जिन जिन महिलाओं को जैसे कि मासिक धर्म में प्रॉब्लम हो रही हो या फिर और भी बहुत सारी ल्यूकोरिया है जैसे कि उसमें परेशानी हो रही हो, तो उसमें भी इस बट के वृक्ष की छाल का यूज़ किया जाता है, इसकी पत्तियों का यूज़ किया जाता है, इसके दूध का यूज़ किया जाता है। जिन लोगों को बीमारियां फटती हैं उसको बीमारी में इसके वृक्ष का जो दूध निकलता है उसको लगाया जाता है।